दोस्तों, आज हम बनाएँगे सूजी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी चकली, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। चाय के साथ में खाएँ, सफ़र में साथ ले जाएँ या आने वाले त्यौहार में बनाएँ, महीनों भर स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने चकली बनाने के लिए एक कप सूजी ली है। आप यहाँ पर सूजी कोई भी ले सकते हैं, बारीक या मोटी जो आपके पास में हो। तो यहाँ पर मैंने जार ले लिया है और जार के अंदर हम सूजी डाल देंगे और इसे हम पीस लेंगे, यानी इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए हम सूजी को एक तरफ़ रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई गैस के ऊपर रखी है और कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे दो कप पानी। यहाँ पर हम पानी के अंदर डालेंगे नमक। नमक यहाँ मैं एक चम्मच डाल दे रही हूँ और घी डालेंगे एक चम्मच। आप यहाँ पर घी की जगह तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर हम पानी में उबाल आने देंगे। जैसे ही पानी के अंदर उबाल आ जाएगा ना तो गैस का फ्लेम लो कर देना है। यहाँ पर हमें सूजी थोड़ी थोड़ी डालते जाना है और मिलाते जाना है। एक बात का ध्यान रखना है कि एक साथ में पूरी जो सूजी है ना, नहीं डालना है, नहीं तो क्या होगा ना, इसमें लम्स पड़ जाएँगे। तो बस इस तरह से लगातार चलाते हुए सूजी को हमें लगभग दो मिनट तक पकाना है। धीरे धीरे सूजी पूरा पानी सोख लेगी। तो यहाँ पर हमें सूजी को डो के फॉर्म में आने तक पकाना है। तो ये देखिए, हमारी सूजी अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए हम इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ पर सूजी को हम एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। अभी थोड़ी गर्म है तो हम इसे थोड़ा सा अच्छे से चम्मच से मिलाते हुए मैश कर लेंगे। दोस्तों, आप यहाँ पर चकली बनाने के लिए ना रवे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा डो थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो अब हम इसके अंदर एक चम्मच घी डाल देंगे और घी डालकर हम इसे अच्छे से मसलेंगे। तो बस यहाँ पर हथेलियों से हमें इस तरह से पाँच से सात मिनट तक मसल लेना है। जितना ज़्यादा हम डो को मसलेंगे ना, उतना ही अच्छा हमारा डो बन के तैयार होगा और चकली भी बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए हमारा डो तो बन के तैयार हो गया है और चिकना भी हो गया है। यहाँ पर डो के अंदर हम अजवाइन डालेंगे एक चम्मच और साथ में हम डालेंगे कलौंजी आधा चम्मच। कलौंजी से चकली का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अजवाइन और कलौंजी के साथ में एक चम्मच हम घी डाल देंगे। आप यहाँ पर घी की जगह तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर डो थोड़ा चिपक रहा था, इसलिए मैंने घी डालकर इसे चिकना कर लिया है। यहाँ पर डो बनके तैयार हो गया है तो डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरह से बड़ी सी लोई बना लेंगे। और ये जो बचा हुआ डो है, इसे हम ढक देंगे, नहीं तो हमारा ये जो डो है सूख जाएगा। यहाँ पर मैंने चकली बनाने का साँचा लिया है।
तो इसे हम ग्रीस कर लेंगे। आप चाहे तो तेल से भी ग्रीस कर सकते हैं और इसे घी से भी कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरह से ग्रीस कर लिया है। और ये जो बड़ी सी लोई हमने तैयार की थी ना, इसे हम डाल देंगे सांचे के अंदर और इसे हम अच्छे से बंद कर लेंगे। तो चलिए चकली बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक छोटी स्टील की प्लेट ली है और इसे भी हम घी से ग्रीस कर लेंगे। तो बस यहाँ पर इस तरह से गोल घुमाते हुए चकली का हमें शेप दे देना है। देखिए कितनी आसानी से चकली बनके तैयार हो गई है। आप यहाँ पर चकली का जो साइज़ है छोटा या बड़ा रख सकते हैं अपनी पसंद से। चलिए मैं आपको एक और चकली बना के दिखा देती हूँ। एक बात का ध्यान रखना है कि जितना ज़्यादा हम डो को मसलेंगे ना, उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट और क्रिस्पी चकली बनके तैयार होती है। तो चलिए हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो एक एक करके हम चकली को तेल के अंदर डालते जाएंगे। तो बस यहाँ पर बीच बीच में हम चकली को पलटते रहेंगे और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। जैसे ही कलर चेंज हो जाए तो हम इसे तेल में से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर लो मीडियम फ्लेम पर हमें चकली को फ्राई कर लेना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं चकली का कलर चेंज हो गया है। तो बस यहाँ पर हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो एक एक करके सभी चकली हम तेल में से ही निकाल लेंगे। तो ये लीजिए सूजी की चकली बनके तैयार हो गई है। दोस्तों, सूजी की जो चकली है ना, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लगती है खाने में। ना दाल भिगोने का झंझट और ना ही पिसाने का। बहुत ही जल्दी चकली बनके तैयार हो जाती है। जब भी खाने का मन हो आप इसे तुरंत बना के खा सकते हैं और आपको बाहर से कुछ भी सामान लाने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली हम सभी के घर में सूजी, अजवाइन, कलौंजी हमेशा रहती है। तो एक बार सूजी की चकली घर में ज़रूर बना के देखें और मुझे कमेंट करके बताएं कैसे बनी है। तो अगली मुलाकात होगी नई रेसिपी के साथ।